शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलोई की भावरा पेट के पहाड़ीों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोड़ पर मिले आठ गोलियों के निशान पुश्पाटू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अर्जुन के लुक की असली कहानी क्या है पुश्पाटू से अलू अर्जुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीस हुआ तेड़ी गर्दन किये पुश पर आज नीले रंग में पुटा, शरीर पर साड़ी, एक हाथ में पिस्टॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीमबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अर्जुन का ये लुक चोकाने वाला था लोगों ने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोज में दिखेगा हाथ में बंदूक, बदन पर लूंगी बांदे या फिर दुश्मनों से लड़ रहा होगा लेकिन दोस्तों ये लुक चितोर की गंगम्मा जातरा से प्रेरित है क्या है गंगम्मा जातरा? अब उसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं ये एक फोक फेस्टिवल है जिसे करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगम्मा जातरा हर साल मई के महीने में बनाई जाती है इस दोरान भव्वे पुजा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहाँ पुरोश अपना वेश बदल कराते हैं, महिलाओं की तरह सज कर, उनकी तरह शिंगार कर इस यात्रा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुषपटू में अलू अर्जुन का गिर्दार भी ऐसी यात्रा में हिस्सा ले रहा होगा, तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो लेकिन तिरुपती में मनाये जाने वाली गंगंमा जात्रा की कहानी बिलकुल विप्रीत है, लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरुपती और आसपास की इलाकों पर पले गुंडेलू नाम का एक आदमी राज करता था, एकदम दुर्ष्ट दुराचारी किस्म का आदमी, मह गुंडूलू की नजर उन पर पड़ी, उसने उनके साथ दुर्वयभार करने की कोशिश की, देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो बच निकला, जाकर किसी अग्यात स्थान में छुप गया, उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया, तिरुपदी के लोग विचित रवेश धर कर पहार निकलते, गंगम्मा को कोशते, इस यात्रा में साथवे दिन पले गुंडूलू बाहर आ गया, जिसे ही वो बाहर आया, तभी गंगम्मा देवी ने उसे मार डाला, अगर पुश्पा 2 में पुश्पा राज जात्र में हिस्सा लेता है, तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा, दोस्तों आप कितने एक्साइटेड है, पुश्पा 2 के लिए हमें कमेंड बॉक्स में अपनी राज जरूर बताएं, और देखते रही है हमारा चानल, पॉलिग्राज स्टू अपरोल पुश्पा का कि सिंगम 3 रिलीस होने वाली है, पुश्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीस देट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीस किया, इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है, उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है, ज पुश्पा 2 के इस पुश्पा 2 को देखकर लग रहा है कि मेकर्ज ने पुश्पा राज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है, शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फिमिन इन टच दिया गया है, या कुछ और एंगल भी हो सकता है, पहले तैयारी थी कि पुश पुश्पा 2 को 2022 में रिलीस किया जाएगा, क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी, तब ही KGF 2 रिलीस हुई, उसके बाद मेकर्ज ने पुश्पा 2 को दोबारा से शूट किया, शायद पुश्पा 2 के कुछ हिस्से KGF 2 से मिलते जुलते थे आला कि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF 2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है, वो चाते थे कि दर्शवों को पुवी तरह से संतुष्ट किया जाए, इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया, बताया जा रहा है कि पुष्पा 2 के आदितर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है, मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है, मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते, इसलिए उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है, वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे, 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है, ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा, दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 भी स्केडियूल्ट है, रोहिद बता चुके है कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है, इस बड़े बजट और भहमकर स्केल पर बनाया जा रहा है, प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को कास्ट कर लिया है, सिंगम 3 में अर्जे देवगन के साथ अक्ष का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही, उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे, पुष्पा दराइस के लिए अल्लू अर्जुन को बेस्ट अक्टर का नैशनल अवार्ड मिला है, वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू एक्टर हैं, एर पुष्पा 2 को रंगस थलम फेम सुकुमार डाइरेक्ट कर रहे हैं, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुष्पा 2 या सिंग्नम 3 हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारे चैनल पॉलिग्राद स्टुडियोज अबराने की कोई ज़रूरत ने, मेरे बेठे की एंट्री मतलब एंड बादमाशो को डिसेंट रहे हैं, बुष्पोस हमाज साचिया मेरे बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुष्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या, फ्लावर में आई, फायर है मैं पुष्पा दा रूल से अलू अर्जुन का अलग और डबल रोमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुष्पा धरूल में दर्शुको को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा, पहले पार्ट में पुष्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी, लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा, ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा, जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउंवालों का भला करने वाला पुष्पा को पुष्पा के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुष्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुष्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोडी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की मा बनेगी इतना ही नहीं पुष्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँवें पहुच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पतनी दक्षाइनी और फ़ अंसुया भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुष्पाद राई साल 2021 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज़्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उँ अंतवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उम्मीद रखते हैं DSP पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तैयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तैयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं डीएसपी ने पुषपा के समान्था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उँटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेगन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स आफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोलड माइश टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनीश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुषपा 2 के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पा 2 की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी दिये गे इंटर्व्यू में मनीश राह ने कहा कि पुस्पा दा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफ़तार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकराच छुने में कामयाब हुई मनिश सा ने पुसपा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साब कर दिया कि पुसपा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्हें बताया कि पुस्पा 2 की शूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुस्पा के पहले भाग की शूटिंग 210 दिन तक चलीगी। साल 2030 तक पुस्पा 2 रिलीज हो। क्या प्रभास की बाहु वली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी। इस पर मरिश्पा ने कहा कि बाहु वली के पहले पार्ट ने 120 करोण की कमाई और पुस्पा ने और पुस्पा ने साधे 300 करोण रुपे कमाएं। दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुस्पा और पुस्पा बाहु बली से आगे जा चुकी। अब ये देखना है कि आप पुषपा 2 वाहू बली 2 का रिकार्ड तोर देगी लोगों का तो ये मानना है कि जो पुषपा 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकि 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप पुषपा 2 1000 करोनी फिल्म बनेगी फिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुषपा आखिर रिलीज से पहले किसने से देख लिया है क्या वाकई ये के जी अपको टकर देने को तयार है अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ चुका है और एक साउथ की सूपर स्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइन लाइन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था दिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेख कर वो इतना दावा कर रहे है कि पुश्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का किरदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुश्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जिएप की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बूची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है कि क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बाबू ने पुश्पा की सीथी तुला के जीएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वेक या उसका दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है वो बेसबरी से इंदधार कर रहे हैं अगर मोस्ट होती है तो यह देखना दिल्चस्थ होगा कि क्या यह को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ याश होंगे और याश ने तो और एक ट्रेलर रिलीस कर दिया के जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली दोस्तों आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या लगता है अगर पुश्पा और की रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियन्स खफा क्यों रश्मी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्स का निशाने पर खड़ा कर दिया गया है मैं प्रेंक आग सभी क पुश्पा इंडिया की अपकमिंग पैन इंडिया बजट फिल्म एक्शन थ्रीलर फिल्म है जिसके लिए ओडियन्स पेहद ही एक्साइटिड है एक तो बाहु बली और केजिएफ के बाद फिर उन्हें साउथ इंडिस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सो मिलने वाली है उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है इसके अलावा इंडिया की प्रेजेंट क्रश दे क्यूडी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस दल्ती के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है तो क्या है वो दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था तब एक इंटरव कर दिया उनके इसके नाम से पूरे मीरिया को हिला कर रख दिया आखिर वेहार कर खुद रश्मीका ने येश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फैंस से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परसनली नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के बी बारे में उपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करें ये सब कहा केजिय स्टारर येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फिस पर आ क्या पुष्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दें ये आ देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 kgf के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में बूची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कायव ऐसा होता है की नहीं क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है अगर बूची बाबू ने पुष्पा की सीधी तुलना के तो दर्शकों की उम्मीदे बढ़ना लाजमी है क्योंकि KGF कभी अलगी स्वय कि उसका दूसरा पात आने वाला है और लोग बेसबरी से इंदजार कर रहे हैं अगर most awaited film बोला जाए तो KGF है तो ऐसे में अगर पुषपा रिलीस होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा क क्या यह KGF को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो अल्रेडी एक ट्रेलर रिलीस कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता ह अगर पुष्पा और KGF के भड़न्त होगी तो कौन आगे निकलेगा क्या एक जूट पड़ जाएगा पुष्पा के पिछे हो रही लाग महनत पर भारी तो हाई गाइस में हुष्ट्रिया रोरा आपकी आज की होस्त आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चानल प पा जाता था अब उन्हीं फिल्मों को मोस्ट अवेटिट का टाइटल मिलता है जिनका इंतजार कोई तेल गूप करनड़ा या बॉलिवुड इंडास्ट्री नहीं बंकि होल इंडिया के फैंस कर रहे होते हैं और इन फिल्मों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट् को चार गुना बढ़ा देती हैं लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इल्जामों से पूरी महनत पर पानी ना फिर जाए तो आखिर क्या है पूरा मामला जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के फेमस प्रेडियूसर बनी वास और अलु अर्जुन काफी अच्छे दोस्त हैं हाल ही में बनी वास का बर्टस्टे मनाने अलु मुंबई गए थे जहां वास किसी काम में बोजी थे ये वाकई वेनु स्रीराम की आइकन, फुषपा 2, बोयापती श्रीनु डारेक्टर फिल्म, और अटाला सिवा की फिल्म और एर मुरुगा डॉस के अपकमिंग प्रजेक्स भी शामिल हैं अब आप सोच रहे होंगे कि आइक्टर के पास इतनी फिल्मे होना तो खुशी की बात है, लेकिन इस अनाउंचमेंट ने अक्टर को मुसीबत में डाल दिया पहला कारण तो ये कि आइक्टर अक्टर अक्सर अपनी फिल्मों की अनाउंचमेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लास इस लिस्ट में A.R. मुरुगा डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके लिए राम उथी नेनी को अप्रोच किया गया था अब पूरा सिने वर्ल्ड और मीडिया इस अनाउंस्मेंट के पीछे के मकसद को जानना चाहता है कि क्या ये प्रोड्यूसर्स को आक्टर की अवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टंट था आपको क्या लगता है क्या ये अनाउंस्मेंट सिर्फ एक एक सब्सक्राइट और सपोर्टिंग फ्रेंड की मिस्टेक थी या एक प्रॉपर्ली स्ट्राइजाइजड एजेंडा अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेय करना फिल्पोल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा तो दोस्तों बाहु बेली के ग्रेंड और और उसके बाद के जी एपकी सुनामी के बाद अब ऑन स्क्रीन पुष्पा उतर रही है अपना क समय से पूरे भारत भर में फैला हुआ है लेकिन हाँ इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्शकों को जाता है और शायर इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए अब फाइनली अलू अर्जुन अपनी पैनलीज लेकर तयार है लेकिन दोस्तों आपक काफी कन्फ्यूज हो गये हुए लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी आपकी कन्फ्यूजन दूर होती जाएगी इसे वीडियो को पूरा जरूर देखें तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने चानल बॉलीगाट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अल्लूर जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन होंगे वही पर वो एक स्मगलर बाइप क्राइम होंगे और इसी ये मूवी का जादा तरपाट उनको पकड मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पुश्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन प्रिटिसजम या बॉक्स ऑपिस पर आई और कोई मूवी नहीं मिलकी प्रभास की सलाज से होने वाला है इन दोनों फिल्मों के वीच में काफी की ऐसी चीजें हैं जो कॉमन हैं पहली बात तो यह की दोनों के दोनों साउट के बहुत फेमस आक्टर्स हैं और बॉलेवर्ट में अपना नाम जमाने की पोश्रिश में हैं वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साउट इंदास्ट्री से कोल माइंड कहा जाता है अब पहली बात तो यह है कि हम जानते हैं कि पुश्मा एक स्पगलर से जुड़ी कहानी है लेकिन क्यूंकि शूटिंग फिल्म की कोल सीटी जैसी जगा पर हो रही है तो हम लोग यह गैस लगा रहे हैं कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ सम फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनियन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जाकर ऐसी मूवी बना रहे हैं जिनमें अक्चुली मरना मारना जायस लगेगा हाला कि सबसे बड़ी बाती है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और बॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से ज़ादा हिट करना पड़ेगा अपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरोस को सर्फ हीरो के यारेक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेक्टर को एक्स्टोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कही ना कहीं ये तीनों नेगेटिव करेक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्टोरेशन के उपर ही मूवी गूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट तो देखना होगा कि किस मूवी को कैसा ओपिनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर काताज तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जेव से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डैर स्टूडियोज में पुष्पा अलुवर्जुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलुवर्जुन फिर एट सैंडल्वुड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलु अर्जुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलु की दूसरी फिल्मों से बिल्कुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अवतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर्स में टिकेट बिखती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिखने का इस बार उन्हें रग्य दवतार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिल्कुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसेंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिड्यूस किया गया है जैसा कि वीडियो में बताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निलवाली गर्ति नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉकबस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़रा रहे है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अज़र्जुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अरज़र्जुन के फैन्स वाकई लगी हैं कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमिक्ट में बताएं कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटिन हैं और अगर आपको ही है पुष्पा और के जियर के बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलु अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर लगी इस फिल्म में नैशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक लीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ओडियंस में जितना क्रेश है उतना ही तनाव ही है तनाव इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंस को औरी दर्शकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तक्रार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी वीडियो को पूरा जरूर देखिए को हमने अपने पिछले ही वीडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहम ख़बर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस्ट करने की जिफ्टारी वेरी पॉपॉलर और सक्सेस्पुल म्यूजिक कंपोसर डेवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है लेकिन मुसीबत यह है कि गाने से फिर एक बार केजिये फैंस और पुश्वा फैंस आमने सामने ख़रे नजर आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि केजिये के सक्सेस के तीछे म्यूजिक कंपोसर अभी पसरूर का स्पेशल कॉंट्रिशन था जिनकी कॉंपोसिश तीध पसरूर की तक्रार के तौर पर जेख रहे हैं और चानता है कि दोनों मेर्ल बहतर है आप सोच रही होंगी कि काने से सवी फिल्मों में होते हैं, क्याن क्या है लेकिन आपको बता देखरों से स्पेशली फिल्म में अरलु अरव हर्चन की कारेक्टर को एक्स्वियेन क गाना रखा गया था जिससे और पसंदी किया था और आज भी कई बार किसी स्वैग वाले वीडियो से रहे हो गाना सुनने को मिल ही जाता है इसी कारण से लोग जानने के लिए बहुत एक्साइट है कि पुश्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नही और दोनों फिल्मों से आप किसको वेड देना चाहेंगे बताएगे हमें कमेंट्स में अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना स्टारर हुश्पा ने अनौंस्मेंट के बाद से ही सबकी नजरे अपनी ओर कर रखी है इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलु अर्जुन के रगड लोग को तो खास तोर पर काफी अप्रीसियेशन्स मिली फिल्म एक अक्शन त्रिलर होने वाली है जिसमें रेड सैंडल वुड की स्मगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म का क्रेज अलरड़ी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में है अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूले तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसे भी इंडियन फिल्म की सकसेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जुन हो जिसका एक स्टेप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मेकजने फेमस म्यूजिक कम्पोजर देवी शंकर प्रसाद के दर्वाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही हैं कि देवी शंकर प्रसाद ने हाल ही में फिल्म में अलू अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलू काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं ये सौंग जुलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बता दे कि देवी शंकर प्रसाद इससे पहले भी अनंदम, कालू सुको वालनी, मन मधुदू, वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉमपोजिशन इंडास्टरी को दे और शायद यही कारण है कि सुकुमार ने अपनी पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी जिसकी धुन किसी भी इंडास्टरी के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओर्डियंस पर एक चैसा ही इंपैक्ट करें जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन्स पयान कर डाले और देवी शंक प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोजर्स में से एक है यूँ तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंबिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधों की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है अब वो इसे कैसे निभाते हैं ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा तो खेर अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आप हमें चल्दी से कमेंट करके बताएए कि आप इस धमाक प्राइटर है उपासना पंड़े बहुत बहुत फिल्म पुष्पाने मानू हर और धाल का मचा दिया है खासकर फिल्म के टीजर और पोस्टर में दिखे अलू अर्जुन की इस नए अफ्तार के बाद अलू अर्जुन के इस नए रफ लुक मैं मानू लडकियों को घायल कर और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आधियों में लिया चाता है और उसकी उपर से उनका ये रफ लुक तो ना जाने कितने लोगों का पत्ता कार देता है लेकिन क रनवीर कपूर तो पूरे संजेदत लग रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वह अमितार पच्चन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाइस करना हम अकसर भूल जाते हैं लेकि अलु अर्जुन के इस ट्रेंडिंग लुक के पीछे किसका हाथ है दरसल सोशल मीडिया पर तहल का मचा देने वाला यह लुक असल में मेकप आर्टिस्ट और लुक डेजाइनर प्रिती शील्स सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पादमावत में खिल जी के लु किये थे या फिर सो नौट आउट में रिशी और अमिताप सर का लुक देखकर आप पूली गए थे कि लोग असल में दिखते कैसे हैं या फिर गंगुबाई काठ्यवादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रहे गए तो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती श सारे आइकॉनिक पिक्चिर्ज और उनके ये आइकॉनिक लोक उनी की देन हैं इतना ही नहीं मॉम हाकरे शिवाय हवाईजादा हाउसकुल 3 बाला पंगा अंदादुन शिचोरे मुल्क पती-पत्नी और वो यसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके एक लंबी लिस्ट साथ हो करेगा लाइक और शेयर और कर दीजिए करने वाले हैं बॉलिवुड में डेब्यू नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलेट्राइट स्टूडियोस के एक फ्रेश नए वीडियो में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती बाहु वली के बाद मेगा ब्लॉग बस्ट हिट मुवी वैकुंता पुरा मुलो ने एक पैन इंडिया मुवी नहोने के बावजूद 200 करोर का कलेक्शन किया था अलु अर्जुन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मूवी और उनकी अपकमिंग सिल्ग पुष्पा राज क लेकर वो काफी ज्यादा चर्चा में घिरे हुए हैं अलु अर्जुन का न्यू रॉलुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मूवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मार्केट में खड़े हो चुके हैं जहां मूवी को सेकेंड पार्ट में सोचा गया है और डिरेक्टर ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि इस मूवी में विलिन की एंट्री फर्स्ट मूवी पार्ट के आखिर में होगी जिसे जाहिर होता है कि शायद में आक्शन फिल्म को सेकेंड पार्ट में दिखाया जाएगा मगर बावजूद उ होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा अक्शन सीन्स क्यों कर रहे हैं यह बात भी काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं वहीं इस फिल्म की ग्लामिरस अक्ट्रिस रश्निका मंदाना एक फॉरिस्ट ऑफिसर के रोल में नजर आएंगी और साथी साथ अलु अर्जुन की ल ले रहें ताकि वह सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पुष्पा राज एक साथ तमिल मल्यालम कंड़ और हिंदी लैंग्विज में रूलीज होगी रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने इंस्ट्राम लाइव सेशन में पुष्पा राज मुवी को लेकर अपने ज्यादे एक्साइटड भी उन्होंने मुवी की शूटिंग को लेकर बताया कि कोरोना पैंडमिक के बीच में भी काफी सारी सामधानिया बरतते हुए टीम मुवी की शूटिंग कर रहे हैं साथी साथ अलू अर्जुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलू अर्जुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एंड स्वीट अक्टर पुष्पाराज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटो गुडेम विलिच में शूट किया गया है मुवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अल कारी मातरा में भीड एकटा हो गई सबीस ने अलू अर्जुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया सकेंड वेफ के चलते पुष्पाराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी भी उसका कुछ हिसा शूट करना बाकी है बीच में अठाइस एप्रिल को अलू अर्जुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी ती जिसकी कारण कुछ दिन तक अलू अर्जुन होम कॉरिंटीन थे जिसे वहां जा मूवी की शूटिंग कुछ टाइम के लि जा सकती है तो वहीं पुष्पा राज का पोस्टर और टीजर अलू अर्जुन के बिर्ट्टे के दिन जुलीज किया गया था लॉंच पर अलू ने अपने सभी रीजन के फैंस से उने देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्हों कि इस स्पीच के बाद से ट्विटर पर उनके फैंस का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौधन साइज में उनकी फैन फालोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ऑडियंस के बीच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अलू अर्जुन की बॉ बॉलेवुड डेब्यूस जबूर करेंगे उनका कहना था कि बॉलेवर हिंदी इंडश्ट्री काफी मैसिव है और उससे काफी ज्यादा अजमायर भी किया जाता है जिस सरह से हिंदी इंड़ाटर्स तरह साउट फिल्म से डेबू करते हैं फिल्म बनाते हैं वैसे ही वह भ पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलवू अप्टर्स अपने रीजनल इंडस्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं ऐसे में अलू अर्जुन हिंदी फिंस में काम करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेंड हैं उनका कहना है कि हर किसी की अपनी चौइस है और हिंदी इंडस् में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी हैं मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड़ी में कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया मगर अर्जुन रड़ी का उस मूवी में काफी इंटेंस रोल था जिसके लिए उन्होंने मना कर दिया था उन्हें ने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है आफ्र दाट पुष्ट अलू अर्जुन की अपकमिंग मूवी पुष्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एक्साइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फिल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में प्रिश्म का मान देना नजर आने बाले है कुष्पा में विलन की तौर पर पहाद फजिल नजर आएंगे साथ ही इस फिल्म को डायरेक्ट करना ही इसको कुमार्ण कुष्पा आज इतने जादा ओलाइन लाइन में इसी लिए भी है क्योंकि इस फिल्म में दीड गौर पर अलू अर्जुन नजराने वाले हैं और अलू अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि हर फिल्में लगातार चल्चा में बनी रहती है अगर कुष्पा स्क्सेस्पुल होती है तो उसका कुछ क्रेडिट अलू अर्जुन के मैसिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उन्हें सीरियों में बात करेंगी कि आकर कैसे अलू अर्जुन साउथ के सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का चाईएग यंग आइटिन कहा दबता है अलू अर्जुन ने जादगर काम साउथ इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूर की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं दिखे है उन्हें उमीद करते हैं आने वाले दुनों में वो जल्वी बॉल्वूर की किसी फिल्म करेंगे फिल्हाल मैं आपको बता दू उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अज़ चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ उन्हें बच्षण से ही आक्टिंग और डान्सुन का शॉप रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने रहे इसके बाद अलू अर्जुन को उनकी पहली फिल्म ने ली जिसमें उनने लीड किरडार नभाया था और वो धी गंगोद्री पिक्चर लोहों को काफी पसंद आई और इस पिल्म ने अच्छा खाता बिजन्स भी किया था लेकिन अलू अर्जुन के करियर में तब से बड़ा टर्निंग पॉइंट अब आया जब उनकी फिल्म आर्या को रिवेस किया गया आर्या को अलू अर्जुन के करियर का सबसे सकस्वल फिल्म कहा जाता है इस पिक्चर में उनके अक्तिम स्किल्स की काफी सिराहना हुई थी इतना ही नहीं, आर्या पिक्चर के बाद, अलु अर्जन को कई अवार्ड से नवाजा गया था, जिसमें फिल्फेर अवार्ड सी शामिल है, अब बात करते हैं कि आखिर अलु अर्जन को साउथ का स्टाइलिश सूपर स्टार क्यों कहा जाता है, तो दोस्तों मैं आपको बता साउथ इंडस्के में जितने भी चेहरे हैं, उसमें से अगर इसी के लुक्स को सबसे जादा अप्रिसियेशन मिलता है, तो वो है अलु अर्जन, खासतोर पर उनकी ड्रेसिंग स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं, दोस्तों हम सभी जानते हैं आने वाले दिरू में अ अंदर बुड की इल्लीगल तस्तरी की जाती है, और कैसे अलु अर्जन फिल्म की शुर्वाती दोर में एक खराब इंसान होते हैं, लेकिन बात में उनकी जिन्दी की में काफी बदलावा जादा है, आप पुश्पा की में कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट इच्छे म नहीं कर पा रही है, इस मुवी से रिलेटेड बार-बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आ दी है, जिस वज़े से फैंस की एक नई फैंस फैंसी औरी बननी शुरू हो जाती है, इस मुवी के लिए जहां टॉली वुड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अ ऐसा करने के एक बड़ी बज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में एक बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस स्पैन को एक मुवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्केर नहीं है, इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिलकर ये डिसाइर किया है कि डि बड़ी बड़ी स्पैन होने कीवजे से फिल्म को दो पार्ट में रूलीस किया गया, फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्ट्सटोरी लाना और पूरी मोवी को रिवेर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेप पहली बार ही किसी मूवी के जरिये दिखाया गया है कि गाना है तो मुवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप म्यूजिक, डिरेक्टर, फ्रेड्यूसर और ओस्कर बीनिक स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी सक्सिस इस मुवी को मिल पाती है। का हिंदी ओडियंस के साथ काफी गहरा कनेक्शन बन जाएगा। अब ऐसा करने की एक वज़े यह हो सकती है कि अलु अर्जुन वैसे ही अपने हैंसम और डैशिंग लुप के लिए काफी पॉपुलर है और उनके हैंसम होट लुप्स और परस्नालिटी एक आम बात हो गई कर ओडियंस के बीच इतना प्रेश पैदा नहीं होता जितना प्रेश पैदा नहीं होता जितना के मोस्ट टैशिंग स्टार अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग मुवी के लिए काफी जादा इसाइड़ है और पूरी टीम में बहुत जादा जोश है फिल्म का फेलर 70 मिलिय कर चुका है जिसे पिल्म की पूरी टीम काफी जादा खुच है सिर्क के रिलीज से पहले लिए इसनी बड़ी काम्याभी मिलना साउं इंडस्ट्री के एक आम बात होती जा रही जाद होता है मुवी के ट्वेलर में कोई राइड़ अप नहीं है सिर्फ अलु अर्जुन के लुक्स और फाइडिन सीग्वेंसें में काफी पहरका मचा दिया इस उन सी कोव मेरे रही फॉरे से शूट किया गया है जहां हाइफ पूर्स कोस्ट और कम्पीट सेक्योर्टी ने इस प्रती पर काम किया गया था क्या जानते हैं कि इंटर्नाशनल प्र्म ग्रीव और साउ साथ शायर से इंटर्नाशनल ओडियंस को भी लुखाने करिके तुष्वा राज की कामरा हैंलिंग के लिए चूस किया गया है पॉलिश क्या मैं बीडर्स लॉफ फूबर प्रेजेंट को जिरा दोसके मीडर्स लॉफ वो इंडिया में पीसी श्री राम और पोलन का चाता है उसके लिए एवन आवे पोलसिन काम कर चिके हैं उस फिल्म में मीरुस लॉफ के काम से इंड्रेस्ट हो कर ली सुकमार ने अपनी अपकमिग फिल्म फुष्वाराज के लिए निम्प फायर किया मीरुस लॉफ भी फिल्म में इस्सा बनने का यह मौकाप आकर खुश नजर और फैंस भी ये थबर सुनने के पाथ काफी जादा खुश पेंगे लेकिन ये खुशी के पल जादा समय तक नहीं घर पाई थी जी हाँ, सूतरों के मताबिक खबरों के अनुसार कुरों पैंडमिक की वज़ते वह बाफ में जा रही है और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही है अनु अरचिन मीरोसला के साथ काम करने के लिए रहा है और ये एकसाइटन मीरोसला के एफर्द में भी दिख रही थी ट्रेलर लॉंच के दौरां मीरोसला ने प्रिम की काफी तादीश की थी थी और फिल्म के हर इविंट का चाहिए वो फिल्म शुरू करने से पहले हो या पिर कई पूचा सरेमरी को या फिल्म का सेलेब्रेशन क्यों ना हो उसका हिस्ता जरूर बते पिक लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटर्नाशनल ट्रावल में सेफ्टी बनी रहने के लिए इसलिए सभी रेस्रिक्शन और गाइलेशन को फॉलो करते हुए उनको एक फीज ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक एक फिल्म पर गहरा अच्छर डाल सकते हैं क्यों क अब क्या नियु क्रामरामन इस लेवल को मैच कर पाएगा अच्छर को अच्छर को अच्छर को अप्रोच करने के चैन्स चल रहा है जिससे फिल्म की विज्व कॉलिटी और जामें इंगे श्रू बर सामें आतू है अभी तक युरोपियों पॉलिश चिनमाटरावन अपना वार सिखाज क्यों पैटकू फिल्म्स में जिया रूश्दों इस से पहले ही फुषिश कुश्पा राज के लिए फूई थी लेकेْ पेश्यक्तू नहीं हो पाई अब किया नए का अलू अर्चं कि अपक्रण है फिल्म फुष्पा ने अपनी एपनी एनाउच्मा के बात से तो कभी फिल्म का गाना पिल्ब आए दिन खिसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इंसारी प्रेज की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछली वीडियो में देख बी चुक है लेकिन आज हम बो बैसिक इंफोमेशन के करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं, लेकिन फता किसी को नहीं है। ऐसी कौन सी सीक्रेट खबर जान देगे हैं, हमारी वीडियो को एंग तक देखें। और अगर आपको मारा वीडियो पस लाएं, तो से लाइक और शेयर करना दूप बुलना भूले। जबसे को इनकी अनाउंस्मिन हुए है, एक सवाल में सब के मन में भयकर देखें। आपके फिल्म का नाम कुश्पा ही क्यों? कुछ और क्यों नहीं? क्या इसके पीछे कोई स्रीक्रेट वज़ा है? इस बारे में कई क्योरी भीटें। कुछ के अपॉड़ी? कुछ फिल्म में अर्जुन की मा का नाम कुछ्पा हो सकता है, जित्सों बहुत प्यार करते होंगा और उजुन की बात के बाद लीए हमकी यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उन्होंने अपना नाम कुछ भी रखने के लिए। तो कुछ का कहना है कि क्या पता, ये लीडिंग लेडी रश्पेका का नाम सेकुलेशन की हद तो तक तक होगी जब उन्होंने ये कहा कि क्या पता डिडिक्टर सुपमार राजश्पिता के बड़े फैन इसलिए ये नाम रख लिया गया, यूनो कुछ का आए कुछ आए ति अक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल का कारण है, जितना डीज में जाकर फैन्स के सोचा, उतनी मेहनत मेकर से निली ती फिल्म में अलु अर्चिन के क्यारेक्टर कर नाम खुष्पक नारायन रखा गया है, जिने सब प्यार से खुष्पा बुलाते हैं, और इसी वज़ए से फिल्म के लिए इस टाइटल को चुना गया, आफ़ और पूरी कहानी इस किर्दार के इस किर्द दूमी दी, बताते ह पहले पिल्म का नाम सेशा चल्लम रखा जाने बाला था, यह पूरी कहानी सेशा चल्लम में प्रॉमिन स्मगलिंग पर बेस्ट है, अगर ऐसा होता तो खुष्पा और केजियेट में एक और सिमिलारिटी हो जाते हैं, क्योंकि केजियेट का भी यह नाम इसे भी रखा गया, क्योंकि पूरी कहानी इस पर बेस थी, केजियेट पर किकर राज होगा, शायद इसी चीज को रखा करने के लिए क्योंकि हमार ने सेशा चल्लम को फुष्पा कर गिया, इस पे फिल्म का टाइटल काफी क्यासी भी हो गया, और और इंक्लूसिटी और क्रियोसिती लगाने व पुष्पाराज के बारे में, दोस्तो पुष्पाराज को टीजर जब से रिलीस किया गया है, और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फुल लांच पे जब से अलू अर्लू अर्जन ने अपने नौध इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए इंगलिश में स्पीश दे अधर देवी श्री परिशाद के साथ, उनका काफी टाइम बात कॉलाबरेशन हुआ है, इसे पहले सुकमार और अलू ने साथ में दो ब्लॉग बिस्टर मुवीज करी थी, जो कि आर्या और अर्या का सेकंड सीक्वल, आर्या टू और ये बास सभी जानते हैं कि इस मुवी में डबल रोल करते हुए नसर आ रही है, जी हाँ दोस्तो, सूर्सिस की मानि तो जहां अलू अर्जुन का एक किर्दार स्मगलर के रूप में नसर आएगा तो वहीं दूसरा किर्दार बिस्निसमैन के तोर पर दिखाया जा सकता है, अब दोस्तो पुषपराज क कि आखिर ये बात सच है या जूट, अगर इस बात को सही माने तो हो सकता है कि फिल्म में विलन और आक्टर दोनका रोल, अलू अर्जुन साथ में निवाते हुए नजर आया, अब दोस्तों सोची ज़रा जैसे बॉलिवर्ड मुवी डॉन में हुआ था, जिसमें असले मशने के लिए पुलिस वालों ने एक नकली उसी के जैसे दिखते हुए गरीब आद्मी को उनकी गांग में डॉन बना कर बेज दिया, तो दोस्तों कुछ ऐसी ही खानी इस बार पश्पराज में रिपीट तो नहीं की जाएगी, स्ट्रॉंग रूमर्स की बात की है कि अलू मेकर्स क्लियर करेंगे तब ही पता चलेगा, वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इनतजार करना पड़ेगा सबी को और दोस्तों इन सबी खबरों से अलू अर्जन के फैंस काफी जाद एकसाइट हो रहे हैं, आप दोस्तों बात करें कि अकर अलू अर्जन आपने फैंस के बिना कुछ नहीं है, इसलिए साउट में देगा जा सकता है के अलू अर्जन की फैंस काफी जादा बड़ी है, अपने क्लोस फ्रेंड और साथी साथ उनके फैंस के फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टिड रहते हैं, और यही वज़ा है कि नौर्ट इंडिया में भी साउट इस नेचर की वज़ा से उनकी लॉक बस्टर होने वाली थी, लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तेह तारिख में रिलीज नहीं हो पाईगी, फिल्म का इंतिजार करने फैंस को अभी 3-4 महिने और इंतिजार करना है, क्योंकि 99% यह फिल्म 17 दिसेंबर 2021 को जरूर रिलीज शरवात में Allo Arjun एक बिजनसमेन के रोल में नज़र आएंगे तो मज़ा तो आएगा ही, इसके अलावा आपको बताते हैं कि Allo Arjun ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे, जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत ज़्यादा सूपर हेट रहेगी, क्योंकि ज अलुज तो आपको बता दे गालावा तो आपको बता दे कि एक खबर यह बहुत बढ़ी एक प्रमोशन हो सकता है तो सोचिए, अगर कपिल शर्मा शोग में पहुच गए तो कितना भयंकर मजा आने वाला है दोस्तों यह बात वाकर बहुत बढ़ी एक्साइटमें अगर ब बन भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूरिया जो की अलु अर्लु अर्जुन के साथ और भी फिल मंगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें की अलु अर्जुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बांटम पैंड दिख रहे है साती उनके हाथ में स्टील के जो कि 80s के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का यह दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे की अलु अर्जुन का लुग जो की कुर्ली हैर उन्होंने कैरी किये है और जितनी भी फ इतना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का यह ज़रूर बताईए और यह नॉर्थ में कितना बड़ा दहमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए आद से नीचे कमें सेक्शन में अपनी राय ज़रूर लिखेगा और इसी कि दूसरे अपडेट्स के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्ट मारता ज्यादा हूं किंता कम हुआ जिनकर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है ब्रॉब्ल Hey अलू अर्जुन के अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ऑपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्ड़ वाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बजट में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियोज मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन के जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेय पारेटी रग दी है और जिसने भी यह लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भ पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशों में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन्ह में हिंदी में भी बड़े पड़े पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि 30 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशों में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड यह उक्क्यूपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो दोसों से 200 करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो बीस करोड का यह ओवर सीज कलेक्शन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से लाइफ टाइम कलेक्शन की हम बात करें तो वर्ड वाइड यह कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो व अच्छमी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तो इतना तो ये तैह है कि ये फिल्माल ही मचा पाएगी और सेंडल वुड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया है इस फिल्म कानी चाहिए अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए किर्दा से बदल जाए अभी नीतरी की च्छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वजह इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राफ स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एन तक जरूर द जिसरे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द यह मन büyउर ऑर जुड़्ाइम बंने जा रही हैै और दोनों की साथ में पहली फिल्म होगी रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेत्री। 24 साल के सभी नेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बावो के साथ सरीलेरू, निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी। फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दिखेंगी। हमेशा ग्लामरिस अंदाज में देखी गया भी नेत्री अब करनी जा रही है गाव की गोरी का किरदार। फिल्म में वे गाउं की एक गड़ी बलड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा। रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तू जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं। वही केजी एफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कंणर ब्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ। जिन्होंने आईश्वर यर्या, का फिल्मी करीयर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला। वहीं दिपेका पादुकून के फिल्म गोलियों की रासलीला, रामलीला, बाजीराव मस्तानियों और पदमावत ने दिपेका के कारियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या श्रीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हित फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश्पा को मैत्री मेकल्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजन और डारेक्टर को औरतला श्रिवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट्वेंटीवन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुश्पा डारेक्टर सुकुमार अलू आरजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेल्गो हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी तेला का गाना घेडी मम्मी है ने घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद Mack 믿 मिूजिक के पुष्पा को इस साल की शुरुवात में लॉंच किया जगया था अलू अर्जुन्स टैरर पुष्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को लियान में रखते हुए निर्माताओं ने जनुवली तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुष्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है ह हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाया चानल बॉलिग्राफ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिमनल अलो अर्जन स्टाडर पुष्पा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस किया है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतरिन फिल्म्स के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेन आने वाले हैं तो हम सेफली ये कह सकते हैं कि आप बॉल्यूर्ट ही बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके हैं और कई कैसस में तो बालिट से बड़िया कॉंटेन परोस रहे हैं हर तबके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस त्यालगु फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो ये होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आईए डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेटस अने लूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइब बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फलिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लिशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलु अरजुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चला है घमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बोडिग्राफ में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वह बहुत जादा एक्साइटेड हो गए अपने सूपस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नॉर्थ में भी अलु अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जन्म दिन के मौके अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलु अर्जुन बहुत ज्यादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया था और लुक के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशीर सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए और जी चुके है और प्रतिशील है दर मॉम एक सो दो नॉट आउट ठाकरे शिवाय हवाईजादा हासफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टिस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म मे पीछन के लिए है दोस्तों क्योंकि अलु आर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आए उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुन ने से कैप्शन दिया है है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थियेटर स सर्फ अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा है वो फिर से वही मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुष्पा एक एक अक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक करें हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उ अंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वही हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउं में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वुर जो लकडी हो इसमें विजय सेतु पती और अलू और जुद एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि कि खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों को कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्शन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को यह फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइट है लिए जल्दी से लिग डालिए नीचे कमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवर्ट, टॉलिवर्ट, खलिवर्ट अबडेट्स पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेलगू लैंग्विज आक्शन त्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेखा सुकुमार ने हैं सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर, प्रिड्यूसर और स्क्रीम राइटर है जो कि प्रीडॉमिनेटली तेलगू सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुआत अज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया है सुकुमार ने अपना डारेक्टर डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रडियूस मेथरी मुवी मेकर्स इन एस्सोसियेशन विद मुत्तम शेटी मीडिया के तहट प्रडियूस किया था फिल्म पुश्पा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका next project सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था बाद में अलु अर्जुन ने project साइंग किया सूकुमार के साथ उनके फिल्म में as a lead actor काम करके सूकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबरेशन है साथ में सूकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाँच किया गया था औक्टूबर 2019 में दुबारा स्टांट करी गई थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे दी आंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को अपरिल 2019 में आज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास राज को की रोल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जिलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस अक्टर धननजी को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुष्पांग को की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गय इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए ट्ष्टर मैंना साही हो ढूख लगती है तो पेट बर खाता लीन दाती है तो जी बर सूता और कुछ साहता है तो प्रॉब कर लगता कर दो कर दोड़ा है पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिग्राश वीडियो में तो चलिए शु हुआ था जब 2015 में एसेस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार प्रभास की वाजा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पुरुष और साथ में नाग इश्विन की फिल्म और सिधात अनंद की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म के एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रूलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रूलीज होने वाला है साउथ इंडियन आक्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी जया प्राडा एश्वर्या राय असिन दिपिक पादुकोवन तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा सॉंदर्य काजल अगरवाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही पड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बड़े बड़े हीरोस के सांग काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ इस दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इ एक बड़े हीरो के ओपसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन चलिए दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित आक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज में उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है वहल अब अलू अजुन के जुड़ी एक और जिल्चस्ट खबर सामने आ रही है जिसे सुनकर उनके फैंस का ट्रेश साथवे आस्मान पर पहुँच जाने वाला है देशल अलू अजुन ने हाली में केजी अफ डिरेक्टर प्रशान मील के मुलकात की है वो हैदराबाद में आज प्रशान मील के बाहर स्पॉट किये गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलू अजुन ने वहां से निकलने के बार हजारों फैंस को हाथ लाकर अभी वादन किया अलू अजुन ने प्रशान मील की यह मुलकात किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खबर पे अलू अजुन के फैंस में भारी ठेश है वल आपको बताते कि प्रशान मील की केजियस टूग बनकर तयार है और जल्दी क्येटर में पहुचेने वाली है इसके बाद वह प्रभास की आने वाली फिल्म के लार को पूरा करने की कोशिशित में प्रशान मील की तेयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उमीद है की जल्द मिलेगा क्या बॉली वोड में भी एक सूपस्चा बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉली वोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आईए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागे तो आप लोगों ने मैं नौर्ट इंडियन वादों से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी साउथ इंडियन फिल्में तो जरूर देखी हूँगी पूरे साउथ में इस तरीके से पूदा जाता है उन्हें वो रिकोगनीशन उस लेवल का रिकोगनीशन बॉलीवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तो आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कांथ को पूरे साउथ में इस तरीके से पूदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म विलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाती है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उनों ने सोचा कि क्यों ना इन फिल्मों का हिंदी डब करकर रिलीज कर दिया जाए तूनाइन फिल्मों को सिनमा घरों में एज हिंदी डब रिलीस कर दिया जाए ऐसे में हम साहूद की इन फिल्मों का मज़ा अपनी चुनी हुई भाषा में अपने पास के नजदी की सिनमा घरों में भी देख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहूबली फ्रेंचाइज और KGF फ्रेंचाइज ने फिल्मों को डब करकर सिनमा में रिलीस किया है और यहां तक कि साहूद जैसी फिल्मों में हिंदी अक्टर्स को भी लिया गया है साउट के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियन्स, तमिल ओडियन्स, तन्नड ओडियन्स यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदलना चाहते हैं हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारीफ की उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक कि उरी जैसी फिल्म की तारीफ लिखी उन्होंने कहा कि अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो उस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अर्जुन रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते इसलिए वो अब पुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलीवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितने तेजी से अलू एंट्री मारते हैं बॉलीवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलीवॡ स्टूडियो को सब्स्क्राइब करना ना भूलें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाते क्या अलू अरचन की फिल्म पुष्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है अब देख रहे हैं बॉली क्रास्ट त्यूडियो मैं सोनी काजयार पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई ये पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां उर्वशी रौतेला अब उनका एक आइटम सॉंग होने वाला है पुष्पा में बहतरी डांस तो उर्वशी करती ही है साथ ही उनके जो लोक्स है वो वाकई कातिलाना है और आपको बता दे पुष्पा जो फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था लौ अर्जुन से सेट से भी बहुत स कोई भी तस्वीर बाहर न जाए वो बहुत बढ़ा सर्प्राइज एने वाले है इस फिल्म के जरीए आपको बताथे इस फिल्म में अलु अर्जुन का जो लोक है वो काफ़ी कमाल का है अलु अर्जुन के इसमें कुरली है नज़रा रह रह है ौर चैक शॉट नज़रा र वह पुलिस का करदार करने वाले हैं और शायद अलू अर्जुन कैसे बचते हैं उनसे यह सारी कहानी होगी रश्मी का मंदाना अलू अर्जुन के अपॉजट इस फिल्म में नजर आएंगी वहीं आपको बता दे अलू अर्जुन की पुष्पा एक प्यान इंडिया फिल्म ह मज़ा आजाता है लेकिन सोचिए बड़े परदे का अनुभाव किस तरह से होगा जब ग्रैन एंट्री होगी और इसमें खाली एक जब एंट्री होनी है अलू अर्जुन की उस पर 6 करोड का बड़ा खर्चा किया गया है बहुत ही धमाकेदार इसको बनाया जाएगा इसमे आपको उर्वशी रौतेला का धमाकेदार डांस भी इस वद में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में ज़रूर बताएगा फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक से रिलीज किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कॉमें सेक्शन में कितना इंतजार है पुश्पा का अलूर जुनापु कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवड, टॉलिवड, हॉलिवड रिव्यूस के लिए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएग वाले हैं फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नई अपडेट तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखे अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदेदा हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आप्रिस का नाम लेंगे आप कहीं य आपकी को नाशनल क्रश आफ इंडिया 2020 फीमेल घोशित किया गूगल ने नाशनल क्रश शर्च करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्रेंट करने लगी है और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शॉट अपने ट्विटर अकाउंट से शेर भी किया उन्होंने इसके साथ लिखा मेरे फैंस वाकई लिजिनरी हैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरा दिल मेरे फैंस के पास है 24 साल की रश्मिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत में भी काफी लोग प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेलगू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने 2016 में किरिक पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म में रश्मिका की अदाकारी खूब पारीफ की गई थी और फिल्म मुस साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस में फिल्म के हीरो रक्षित शेटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप आक्रिसेज में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रच्मिका की जोड़ी बनाई गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रच्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलु अर्जुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म के स्टोरी लाइन बेहद इंट्रिस्टिंग है और आंधरपदेश की पहाड़ियों में बुनी जा रही है इस एजगाप को बनाई हुए रच्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपरस्टार सिंगहम सूरिय के साथ काम करने जा रही है टॉलिवड अभिनेता सूरिय जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे है और उनकी 40 फी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिय के अपोजट रश्मी का मंदना होंगी वहीं सूर्य महेश बाबू और अलु अर्जुन तीनों ही शाधिश उदा आक्टर्स हैं अलु अर्जुन इस लिस्ट के सबसर जवान शाधिश उदा हीरो हैं और एक पिता भी हैं जिन्होंने हाल ही में अपनी बेटी अलु अर्हा का जनम दिन पुश्पा के सेट पर मनाय बता दे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधरप्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू ने में अपने से 20 साल बड़े आक् इस आईश्वर्य राय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखिए कैसे समय बडल गया वहीं क्या समय सही में बडल गया या केवल समय मेल आक्टर्स के लिए समय बडला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मशूर हैं अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टर के को और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेदुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अवाद्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो विजय की पॉपिलारिटी टेक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमारे चानल इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर बारता ज्यादा हों किनता कम गिनकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है पाइटिंग फिल्म के सबी सीतारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तो अपने जंगल में मंगल की कहावत तो ज़रूर सुनी होगी लेगिन कआ आपने जंगल में दिवाली की पहाँछी पूरी टीम जो यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रंगी शोर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़तार जो यहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले 1st लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोचल मीडिया पर वाइरल होता भी नज़र आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमे तद्धार पर COVID-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलु अरजुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमिका निभाती नज़र आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अबिनीता विज़ सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ फ्रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विजन सेतुपती स्रीलंका के स्पिनर मohtया मुरी धरम की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्तर रिलीज हुआ है ये मोशन पोसर रिलीस होते ही तमिल लोगों ने विजे सेतुपती पर हमला बोल दिया जी हां दोस्तों उनका कहना है कि लाखो तमिलों के हत्यारे श्री लंका देश के क्रक्रिट सितारे की बायो पिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथेया मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है शाक शेम ओन विजे से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजे से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा हुआ है दोस्तो जब फिल्म के सितारे विजे से थुपती मुश्किलों में पसे हुए हैं दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं विजे से तुपती मुश्किलों में पसे हुएं, दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं। यहां दोस्तों, कैश के अलावा घर से प्रॉपटी के कागस भी बरामद हुएं, वहीं रश्मिका के माता पेता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बात करने से बच रहे हैं। दोसे घायर कर चुकी हैं। रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी। लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया। दोसे 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी। लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया। दोस्तों वहीं क्या गुड़ चाहती हैं अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना तो बता दें दोस्तों रश्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीवनसाती के रूप में चाहिए। इतनी मेंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखे अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाय तयार होंगे। में रश्मिका 2021 की शुरवात नेया लूर्जन के साथ पुश्पा में दिखाई देंगी साथ ही उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है। तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो के ऐसी लगी हमें कमेंट करेंगे। असिन पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों फिल्म को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुंची पुष्पा की तीम क्या लेना देना है इस लोकेशन का फिल्म से अलो अर्जुन की आने वाली फिल्म पुष्पा पर एक साहितिक साजिश्रच्रे कारोप लगाया जारा है जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था। कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताय कि वह विवाद को भढ़काने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने की एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि को कहानी उनकी कहानी के सममान है वेमपली गंगादर आंदरपर देश के कड़प उढ़केस नहीं को कहानी संगरा मोलाकला पुनम्य के लिए उन्हें साहुथ तक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित क्या गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलकला पुनम्मी तेरा लगू कथाओं का संग्रह ये किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू वो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तक कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरिन जीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी थेरा आगया है लिखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के संबान थी वहीं पुषपा, सूकुमार दुवारा लिखित और निदेशिक नई तेलगु भाषा की आक्शन थिल्लर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुक्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपती बाबो सहायक भूमिकाओं में होंगे यह बशुम दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कार्ड इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रेणियों और अलू के प्रेशन्शकों के बीच अच्छी चर्चा पैदा की अब सूकमार की फिल्म में पुष्पा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुष्पराज की भूमी का निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एक अस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केड्डिूल विशाखा पत्नम में एक विश्च रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमार में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है जिनके कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी स्टाइलिस स्टार अलु अजुने अपनी लॉरी ज्राइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चित्रित करने के लिए पूरी तरह तयार है इस लॉकडाउन के दुराँ रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के निर्माताव ने इस बात की पुष्ची भी की करने वाले हैं जिस वज़े से ये फिल्म एक काफी एहम सीक्विन्स रहेगी वहीं इस सीक्विन्स में कहीं अलू की चंदन से भरी लखडियों की वारी ना ठूच जाए और हमारा नुमान है कि वेफिन पुश्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टीशट और फॉर्मल पैंड पहंडे डीयर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्मा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के भी इज फिल्मी केमेस्टि जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चानल बॉलिग्राट पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस ट्राक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलू अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर वाला मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलू अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो ये बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियन्स है बार-बार इन्हें खबरे देनी पड़ती है का फिर्म रिलीज हो रही है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओडियन्स के लिए स्पेशल ही अलोर जुन मेहनत कर रहे हैं क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन ये फर्स टाइम हो रहा है तो अलोर जुन ने पूरे जान जोग दी है एक पी-ार टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवट के चैनल है उनमें इंटरिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलोर जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शोग में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोचे अलोर जुन अगर कपिल शर्मा शोग में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वागए बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजए सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर दिया गया है सूरिया जो की अलु अरजुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं, साथ ही सूकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलु के साथ पहली भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोड़ियां रिपीट हो रही है एकक साब से लगाया जाए और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलू अरजुन उनकी जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80's से 90's का ये एरा है जिसमें कि अलू अरजुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि 80's के दोर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का ये दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे की अलू अरजुन का लोग जो की कॉली हैर उन्होंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रही है उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव अलू अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में भी इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा का ये जरूर बताईए और ये नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिहाद से नीच और कॉमें सेक्शन में अपनी राइव जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं असा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जीवर सूता और गुस्सा अलू अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुषपा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुषपा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़ट में बनाया जा रहा है पुषपा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्रास स्टूडियोज मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोक शेयर है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमाका मचाना चाहते है इसके लावा आपको बता दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डे से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छे खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंड्रेट परसेंट ओक्यूपेंसे रहे थेटरस में अगर पैंडेमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटरस में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग कर रही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो दोस्तों से धाइसो करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का यह ओवर सीज कलेक्शन करेंगी पहले दिन तो इस हिसा अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी व्यूस के मामले में भी और फैंफॉलिंग काफी तगड़ी है इसके लावा उनके अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दर्जर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये तै है कि ये फिल्म ही मचा पाएगी और सेंडल वुड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतू पती इसमें होने वाले है एक और विल्लन का लाम सामने आ चुका है वो है आरिया और अलु अर्जुन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुकी है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मिका दर्शकों को क्या इस नए किदा से बदल जाए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलक गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिक्राद स्टूडियोज में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुछपा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एन तक जरूर दे लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द ही अलुअरजुन की हिरोईं बनने जा रही हैं दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर शक है पुश्पा जो फिल्म में प्रदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलुअरजुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलुअरजुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारो के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वहीं रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेत्री 24 साल के सभी नेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बावो के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरिस अंदाज में देखी गया भी नेत्री अब करनी जा रही है गाउ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाउं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नौन ग्लामरिस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं वही केजी एफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कन्नर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में म्रुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे चिकी हैं सुन्दर और टालेंटड आक्ट्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वरय राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बडला वहीं दिपिका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजिराव मस्तानी और पदमावत ने दिपिका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भनसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन धून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका परा कर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीर्शक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश्पा को मैथ्री मेकर्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजुन और डारेक्टर को औरतला शुवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट्वेंटीवन से भी जुड़ गए है फिल्म पुश्पा डारेक्टर सुकुमार, अलू आरजुन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेलगू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान न्यूजिक डिरेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोक दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुवात में लॉंच किया जगया था अलू अरजुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिव पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माताओं ने जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भनसाली की हिरोईन कहीं फिल्म पुष्पा कीजी एफ टू से क्लाश तो नहीं करेगी आथ को क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंस करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें श पुष्पा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतरिन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजट हो इस effort का resultant है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि content के मामले में अब बस Bollywood ही नहीं बल्कि साथ में ही कई regional cinema भी race में आ चुके है और कई cases में तो Bollywood से बढ़िया content परोश रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउट सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउट स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उदर ज्यादा नाभटक के सीध्याद हैं मुद्दे पर स्टाइली स्टार अलु अर्जुन की और कनाडा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाइटड फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस त्यालग फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो ये होगी रेर सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलु अर्जुन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओर्डियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आईए डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउन रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैंड अलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहाँ वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजून इस फिल्म में एक ग्रे शेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफी को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलू अर्जून और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अर्जून की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलू मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरेस्ट में इसलिए अलू अर्जून खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसे लोग में वो विलेंग के करीब पहुच जाएगा जो सैंडलूट स्मगलर माफिया हैड होगा और जिसने उसकी बेहन को इसलिए मारा होता है क्यों इस धनली का पता चल जाता है अपने फोरेस्ट प्रोजेक्ट पे काम करते हुए तो एन में होता है घुमास कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देखने हैं बोडिग्राफ स्टुडियो मैं सोनी का जयाल आपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर अर्दे पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नॉर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनम दिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लूग भी शेयर किया गया था जिसमें की अलू अर्जुन बहुत जादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत जादा पसंद भी उन्हें किया गया था और लुक के पीछे मेकप आटिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशील सिंग का हाथ था जो कि बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जी चुके है और प्रतिशील हैदर, मॉम, 102, नॉट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आटिस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लुक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और यह लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जि पुष्पा कब रिलीज होने माली है जिया दोस्तों उन्होंने यह जो पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे है और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुन ने से कैप्शन दिया है हाश्टेग पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13 ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तो मीट यू अल इन सिनेमाज दिस यार और सिर्फ अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत ज अलो अर्जुन के अलावा आपको विजय सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और अक्ट्रस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता फिर्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी ये दक्षडी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विजय सेतु पती और अलू और जुद एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि की खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्शन में जरू बताएगा फिलहाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म रि पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांग्विज आक्षन फ्रिलर फिल्म है जुसे डायरेक्टर अलेखा सुकुमार ने हैं सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर प्रिडूसर और स्क्रीम राइटर है जो कि प्रीडॉमिनेंट बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज धनंजे सुनील गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग डोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को प 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनट वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और अलु अर्जुन ने प्रोजेक्ट साइंग किया सुकुमार के साथ उनके फिल्म में अस लीड अक्टर काम करके, सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबूरेशन है साथ में, सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन इसे डिस्क्राइब किया थ फिल्म पुष्पा का फर्स केडूल केरुला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक की वज़ा से हौल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे दि अंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में आज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकाश राज को की रोल स्किल करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतु पती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कननडा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्मक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रास वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लौटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाल गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए सवर मैं आसा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता हूँ नीन दाती है तो जीवर सूता हूँ और गुश्सा आता है तो परूब कर लगता हूँ सब्सक्रिटल आस्पीर क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉन्ट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों जब 2015 में एसेस राजा मॉली की फिल्म बाहुबली दे बिगनिंग रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की पुपिल रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म केजिएफ चाप्टर टू को भी बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साउथ इंडियन आक्ट्रेस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी जया प्राडा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकोन तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा सॉंदर्य काजल अगरवाल त्रिशा कृष्णन जैसी अभी नेत्रिया ज् रश्मिका मंदाना को पिछले सान नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये एक पहले दिशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बादें बड़े-बड़े हीरोस के सांथ काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही हैं तेल गूत अमिल और क थी RSVP के सारे फिल्म में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपजिट होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट कर रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलु अर्जुन की एक फिल्म आई अलु अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिय दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलु अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उनके पिछले फिल्म अलाव वैकूंट पूरम की धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनु अजिर संग अग्री फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है एक मीटिंग के बारे में नीचे कमेंग बॉक्स में अपनी जाई शेयर करें करेंगे बॉक्षण के चुछ दोस्तों आपका क्या जाई तक रलीज होगी फिल्म पुषपा के तने अवाद्स जाई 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 रहाँ है जीच चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहे दिल से आप सब का स्वागत करती हूँ बॉलिग्राद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुषपा के बारे में तो दोस्तों आप इस वीडियो को एं तक जरूर देखे ताकि सारी अपडेट्स आप तक बहुत सके और अगर अभी तक आपने हमाई चानल पर अपनी फेवरिट मूवीस रूलेटेड अपडेट्स नहीं देखे हैं तो जल्दी से हमाई चानल को सब्सक्राइब करें और बाकी वीडियो उस चेक कर लीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जानते हैं कि पुश्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांगवज आक्षिन थ्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शन कर रहे हैं सुकुमार इसे प पती बाबू भी है प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नजर आने वाले हैं जैसा कि प्रशंसक पुश्पा के निर्माताओं को अधिकारिक अपडेट के साथ आने का इंतिज़दार कर रहे हैं एक नई रिपोर्ट अब ऑनलाइन सामने आ रही है ये दावा करते हुए कि फिल्म का टीजर अलो अर्जुन के जनन दिन पर रिलीज किया जाएगा जो की 8 एप्रिल को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुग महिला का किरदार पुष्णा भी की थी उन्होंने लिखा था टीम पुष्पा ने नवेंबर 2020 और जन्वरी 2021 के दोरान राम चोद्रफंग और मेर्दी मुली के एजेंसी छेत्रों में दो बिजी स्केडिल्स रापप किये हैं अब हम अपने शूट में सहयोग और सहयोग के लिए आदिवासी और प्रशासन के प्रती अपना आभार प्रकट करना चाहते हैं जिसके बिना हमाई शूटिंग पूरी नहीं हो पाती अब हम निश्यत रूप से फिर से वापस आ जाएंगे उन्होंने ट्विटर पर लिखा वहीं अगर हम रश्मिका मंदना की अपकमिंग फिल्म की बात करें तो उस लिस्ट में पुष्पा के साथ साथ शामिल है मिशिन मंजू, अदवालू, मिकु जोहालू और सुल्तान ये सारी फिल्में 2020 में ही रुलीस होने वाली है दोस्तो अवार्ड की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मिका मंदना नहीं अभी तक 5 अवार्ड जीते हैं जो की है वहीं उन्हें 9 नॉमिनेशन में भी लिया गया था रश्मिका मंदना आज की डीट में उस लिस्ट में भी शामिल होती है जो की महेंगी अक्रिस के बारे में होती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि रश्मिका अपना जादू बिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंट से इन कारों उसी हुई पुष्पा फिल्म के शूट शीरियों में देरी क्या इस दिले की वज़ा से पुष्पा की रिलीज डेट पर भी फर्क पर सकता है पॉली ग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलो अर्जुन ने एक दो वर्ट्स में ही पुष्पा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म्स और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलसिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पढ़ते हुए कॉवीट के इसे से एक बार फिर से इंदिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीस या तो थियेट्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर कर्डेंटली शुट हो रही ही फिल्म्स के शुट शीडियूल में गरबरी हो गई है और कास्ट और क्रियू की सेफ्टी को मद्यनजार रखती हुए इन शीडियूल को अभी पोस्ट पॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे दिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंग या रिलीस पुशपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी टाइम तो हो चुका है पर अभी तक इस मैसिड प्रोजेक्ट के दो शीडियूल ही पूरे हो पाए थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियूल की तैयारी कास्ट और क्रियू ने शुडू की तो इनका रास्ता कास लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बरी स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है इसलिए इस दिले का असर सीधा इस फिल्म की रिलीस पे जरूर पढ़ने वाला है और मेकर्स के लिए रिलीस की डैडलाइन को पकर रखाना लदबग नामुम्किन सा हो जाएगा पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते इनका सिधान थी यही है ताइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबक तो शूट तभी शूरू होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस डिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी पड़े हाला कि रिलीज डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के पुष्पा को लेकर अभी तक कोई खास अपडेट नहीं आया है लेकिन कायास तो ये भी लग रहे थे कि शायद मेकर्सिस का टीजर अरजुन के बरदे 8 अप्रेल को रिलीज कर दे अब ये वायदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभ जब उनसे पुष्पा की शूट के बारे में डीटेल पूछी गई तो उन्होंने इस सिर्फ दो शवदों में बयान किया कगे देले जिसका लूसी मतलब ये है कि फिल्म की शूट मस्ट तेजी से चल रहा है लेकिन इसी तेजी पे लगाम अब लगने ही वाला है वजा है को प्यूं मान ही लो कि शूट मस्ट दोसों की स्पीड से चल रही तो इसी बीच कोरोना नाम का स्पीड बेकर सामने आ गया अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और ये ही करना भी पड़ा है पुष्पा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर क गावंदना के फिल्म पुष्पा की पहली जलक सामने आ गई है इसका खुलाशा करते हुए मेकरस ने एक धहमाकेदार वीडियो शेयर किया है इस वीडियो को देखने के बाद अलू अरजुन के फैंस वेहद एकसाइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलू अरजुन क का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पैचान है जहां इस फिल्म का छोटा टीजर भी कमाल का है दोस्तों देखा जा तो वहीं कुछ दिनों पहले फिल्म के विलन को लेकर अपडेट सामने आया था मेकरस ने फिल्म के विलन जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं हाथों में रसी बन दिये और पूरा चेहरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलू अर्जुन पुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अ फिल्ब 13 अगस्त को तेलगू, तमिल, हिंदी, कनड और मल्यालम में रिलीज होने वाली है इसे प्रोड्यूस करें मैत्री मूवी मेकर्स और मुत्तु सेटी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल्म की तो उनका कहना है कि इस फिल्म को पैन इंडिया को ध्यान में रखते वे औ और उनके ओडियोंस को ध्यान में रखते वे बनाया जा रहा है ताकि इसका आनंद सभी लेंग्विजिस के दर्शक उठा सके क्योंकि इस फिल्म से अलू अर्जुन मैसिव स्टार पावर है इसलिए मैं पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज्यादा लोग पसंद पुशपाफ फिल्म की कहान ही एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शक को फ्रेस और जबर दस्त कॉंसेब्ट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जा तो अलू अर्जुन की जितने भी फिल्में होती है काफी फ्रेश और काफी डिफरेंट हो होती है और जब उन फिल्मों में अलू अर्जुन का तड़का लगता है तो फिल्म तो फिल्म और धहमाकेदार हो जाती है तो दोस्तों आपको कैसा लगा यह फिर्स्ट ग्लिम्प आफ पुश्पाफ फिल्म नीचे कमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राइश अपनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर अपनी मारता ज्यादा हों गिंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा कारण था जिसकी वज़े से पुश्पा मूवी से विजे सेतुपती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अजन की नेक्स्ट फिल्म पुश्पा के लिए सभी लोग काफी एक्साइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वई कुंठ पुरा मलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे तो जी विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एक अगड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर हैं जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मेंस पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं अलावार्ण यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देखा तुम जड़ा सा खून देंकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका दिल पक्तर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादू बेटों की तभी नहीं है इस मलक इमेटी उतके उन से नहीं हुए अपने एक राक्चस को तो दबोच हमा नेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा ल है डि एक में आमने तक में प्रिस्त इसके में जाना में जाना मित और जाना कुछ वा है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला दिया तुम जड़ा सा खून दिकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसके कोई की मत नहीं है जिसका तिल पतरका उसको फरह नहीं पड़ता लुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है स्मलक इमिटी उनके खून से बहना ही हुए उनने एक राक्चस को तो दोबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लिए इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रेजिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखला दिया तुम जड़ा साथ खून देकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है आप जिसका दिल पर तरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तब ही लिए है इस मनक की मिटी उटके वरून से नहरा ही हुए उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा जाए लेकिन इस सुखने कर। जोड़े और दोड़े दीए राक्षस को तो आसदेशाने को ऑप सुखने को अप तक भी सोचागी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इखलागे तुम जड़ा सा खून दिकर इतना तर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहुत मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतरका उसको फर्क नहीं पड़ता शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनिट डिपलोई की भावरा पेट की पहाड़ीों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लटपद शोड़ पर जिने आठ गोलियों के निशान जिन पर भरोसा करते हैं उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गल्ती कर दिया गार्ट देने का था उसे कर दूखा था तब तेरी फड़ देए थी क्या अरे फिया परकम नहीं हुए पुश्पानाम सुख्या फ्लावर्स अंजेके अजिए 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 इस तरह टांग अड़ाने को नहीं आया अजिए अजिए राज करने के लिए आया मैं पहाडी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लगपच शोट पर मिले आठ गोलियों के लिशा ए यह क्या कर रहा है तुँ? गोलियों से खायल पुश्पा हुआ दिरुपती जेल से फराए इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां पुश्पा कम भी रूप से जख्मी गवा है शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को दूनने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉई के है अब पस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कमाता था पल तुमा लम है तिया का पुश्पा लूप यूँ पैसो का क्या करें ठीके शभी पुश्पा नहीं कर भाए पर दाए पुश्पा नहीं हमारे लिए लिए पर बाए अरे वो आम बरीगों को खाना खिला था रेकिंग निट्स जंगलों में लगाय गए गए आई लाइफ सर्वेलेंस का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरास जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी पुटेज अब आप हमारे स्टी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रून उस्वाका झाल पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉई की भागरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पाफी कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोड़ पर उसे ने आज दोलियों के निशान जिन पर भरोसा करते है उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गल्ती कर दिया कार्द देने का था हुसे उसे इस पाद चुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या अरे अरे इस क्या करता हम नहीं हुई पुश्पा नाम सुक्या फ्लावर्स अंजे क्या मैं इतरी टांग अड़ाने को नहीं आया राज करने के लिए आया मैं पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लगपड शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तू पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां उता चरा है कि पुश्पा कम भी रूप से जख्मी गवा है शेशा चलम की जंगलों में पुश्पा को दूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशन यूट डिपलॉई कि है अब पस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था बल तुमाला महीतिय का पुश्पा ने उन पैसों का क्या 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 पुश्पा ने ही कर वाए पुश्पा ने ही अब यह दाए वो आम परी को खाना कही लथा था अब यह जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस कामरा का भीडियो हमारे चानल ने अभी प्राफ किया है यह कैमराज जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुश्पा आया है अबूज पुश्पागा अबूज झाल